नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा Rustom-2 Drone बनाया जा रहा है, इसे तपस के नाम से भी जाना जाता है। अभी दोस्तों इसके ऊपर काफ़ी काम चल रहा है और इसका प्रोडक्शन भी जल्द ही शुरू हो जाएगा। इसके कुछ एक टेस्ट बाकी हैं जो कोविड की वजह से डिले भी हो गए हैं और अभी उनके ऊपर काम चल रहा है, जिसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों Rustom-2 कहें या Tapas B H two zero one, ये इंडिया का पहला indigenously built unmanned combat aerial vehicle होगा, जो कि दोस्तों 1000 किलोमीटर की ऑपरेशनल रेंज के साथ में आएगा और इसकी पेलोड कैपेसिटी 350 किलोग्राम होगी। और दोस्तों इसके अभी के डेवलपमेंटल ट्रायल कोविड नाइन्टीन की वजह से डिले हो गए थे, लेकिन अभी माना जा रहा है कि इसके ऊपर सारा काम शुरू हो गया है और इसके टेस्ट भी शुरू हो गए हैं। दोस्तों जहां तक इसके प्रोडक्शन की बात है तो इसके अंदर 3 प्राइवेट और 4 पब्लिक सेक्टर की कंपनीज इसके लिए कम्पीट करेंगी। अगर हम प्राइवेट कंपनीज की बात करें तो Larsen and Toubro, Tata power, Godrej aerospace limited और इसके अलावा गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनीज की बात करें तो एच ए एल और बी ई एल हैं जिन्होंने इसके लिए अपनी बिड सबमिट की है। और जहां तक दोस्तों एच ए एल की बात है तो बताया जा रहा है कि वह बी ई एल के साथ में आ सकती है, एक लीड इंटीग्रेटर के रूप में काम कर सकती है और इसमें एच ए एल का पलड़ा प्राइवेट कंपनी से भारी भी दिखाई देता है, क्योंकि उसे फिर भी इसका काफ़ी एक्सपीरियंस है और प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज के पास में कोई एक्सपीरियंस नहीं। और इसके अलावा उन्होंने जो बिड दी है वो भी काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है। और जहां तक दोस्तों बात है इसके प्रोडक्शन की तो इसके बहुत से कंपोनेंट प्राइवेट सेक्टर को दिए जा सकते हैं, लेकिन इसके avionics, electronics, sensor, ground control system ये हमारी स्टेट ओन्ड कंपनी द्वारा बनाए जाएंगे या इसकी संभावना ज़्यादा है। और दोस्तों अभी इसके अंदर जो इंजन लगा है वो 180 हॉर्स पावर का है और इसके लिए एक इंडिजिनस इंजन भी डेवलप किया जा रहा है जो 165 से 210 हॉर्स पावर का होगा और इसे डीआरडीओ की vehicle research and development establishment की टेक महिंद्रा के साथ पार्टनरशिप के तहत डेवलप किया जा रहा है। और दोस्तों जब इसका लास्ट टाइम टेस्ट हुआ था तो ये 8 घंटे के लिए फ्लाई किया था 16,000 Feet के एल्टीट्यूड पे। और अभी जो इसका टेस्ट होना है उसमें लक्ष्य ये रखा गया है कि 18 घंटे के लिए ये फ्लाई करे और कम से कम 27,000 से 30,000 Feet की ऊंचाई तक ये फ्लाई करे। और साथ ही दोस्तों अभी की डेवलपमेंट पे बात करें तो इसके ऊपर बताया जा रहा है कि लोकली डेवलप रडार को भी इंस्टॉल किया गया है और उसके भी टेस्ट चल रहे हैं। और अंत में दोस्तों इतना कहना चाहूँगा कि इस प्रोजेक्ट के अंदर बहुत ज़्यादा डिले हुई है, जिसकी वजह से कई बार ये शक उठता है कि इंडिया जैसी कंट्री क्यों एक सामान्य सा ड्रोन भी नहीं बना पाई। लेकिन दोस्तों डिले ज़रूर हुई है, आगे इसके अंदर डिले नहीं होगी। और अभी इंडिया के अंदर ड्रोन क्षेत्र के अंदर जो काम हो रहा है वो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे हो रहा है। ऐसी बहुत सी छोटी-छोटी कंपनीज आ गई हैं जिन्होंने बहुत कुछ डेवलप कर लिया है। इवन I I Ts इसके अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो रही हैं। और ये दोस्तों किसी भी मामले में चाइना से पाकिस्तान के ड्रोन के मुकाबले तो कहना ही क्या, लेकिन ये अमेरिका के प्रीडेटर ड्रोन से भी कम नहीं होगा, क्योंकि ये शुरुआत होगी तो ये एक आम ड्रोन ज़रूर होगा और इसे प्रीडेटर के लेवल पे जाने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन जल्द ही हम वो क्षमता भी हासिल कर लेंगे और वो भी अपने ही दम पे। धन्यवाद, जय हिंद।